भारत के सितारों टीम इंडिया की शान, क्या बात है टीम इंडिया के कप्तान Rohit शर्मा। आज टीम इंडिया ने इंग्लैंड को कह सकते हैं 10 विकेट की हार का बदला ले लिया है। करारी हार दी है, उन्होंने 10 विकेट से मात दी थी, हमने अड़सठ रनों से हराया है। उन्होंने हमारा सफर कर दिया था, हमने उनका सफर खत्म कर दिया है। अब टीम इंडिया फाइनल खेलेगी साउथ अफ्रीका के खिलाफ बारबाडोस के मैदान में उनतीस जुलाई की शाम को। टीम इंडिया ने मुकाबला जीता, एक सौ इकहत्तर रन बने थे, सबको लगा रन कम है। बहुत सारे लोगों ने तो टीवियां तक बंद कर दी थी कि टीम इंडिया का हर बार का यही हो चुका है, टीम इंडिया अच्छा खेलती है, नॉकआउट मैच में फंस जाती है। लेकिन Rohit शर्मा ने कहा परेशान मत होइए, मुझे पता है मेरी टीम ने क्या किया है और टीम के गेंदबाजों को कैसे चलाना है। Rohit शर्मा के अलावा कई सारे और भी खिलाड़ी हैं जिन्होंने टीम इंडिया की जीत पर बड़ा योगदान दिया है। तो चलिए बताता हूं आपको कौन से पांच खिलाड़ी हैं जिन्होंने बदल दी है टीम इंडिया की तस्वीर या कहें जीत की लिख दी है इबादत। पहला नाम कोई और नहीं बल्कि खुद कप्तान Rohit शर्मा हैं। शुरुआत इतनी जबरदस्त की कि टीम के बाकी बल्लेबाज बड़े आराम से अपना खेल खेल सके। शुरुआत की विराट के विकेट के साथ, विराट का विकेट गिरा लेकिन Rohit थमे नहीं। सत्तावन रनों की पारी खेली चालीस से कम गेंदों में। इस दौरान उनके बल्ले से छह चौके और दो छक्के भी निकले और ये बता दिया कि मेरा टेम्पलेट बिल्कुल सेट है, यानी आऊंगा तोड़फोड़ करूंगा, सामने कोई भी गेंदबाज हो। शुरुआत इतनी जबरदस्त हो तो खेल आगे मजेदार हो ही जाता है। ये तो थे पहले हीरो। दूसरे हीरो थे सूर्य कुमार यादव। कमाल की बल्लेबाजी की, टीम फंस चुकी थी। ऋषभ पंत और विराट कोहली जल्दी आउट हो गए थे, लेकिन Surya ने पूरी जिम्मेदारी संभाली और Surya ने आज कह सकते हैं छत्तीस गेंदों में सैंतालीस रनों की कमाल की पारी खेली। Surya चाहते तो फिफ्टी लगा देते, बिल्कुल नहीं लगाई। उन्होंने छक्का मारने का प्रयास किया, भले कैच आउट हो गए। इस दौरान उनके बल्ले से चार चौके और दो छक्के निकले और Surya ने बताया टीम इंडिया सबसे आगे। वहीं इसके बाद आता है नंबर गेंदबाजी का। कई सारे बल्लेबाजों ने और योगदान दिया, लेकिन बड़े हीरो में गेंदबाजों में पहला नाम है Axar पटेल का, जिन्हें प्लेयर ऑफ द मैच चुना गया। Axar ने कमाल की गेंदबाजी की, शुरुआत की पहले बल्लेबाजी में थोड़ा दमखम दिखाया, टीम को थोड़े और आगे ले गए और अपने लिए रन बनाए और फिर बाद में गेंदबाजी शुरू हुई, बटलर को ही चलता कर दिया। यानी दस विकेट की हार या कहें दस विकेट की जीत का जो इंग्लैंड सपना देख रही थी उसे पहले ही चकनाचूर कर दिया। पहले बटलर को चलता किया, उसके बाद किसी हल्के बल्लेबाज को आउट नहीं किया, उन्होंने तीन बड़े बल्लेबाजों को आउट किया। नाम है मोइन अली, नाम है बेयरस्टो। अकेले ही मैच का पांसा पलट सकते हैं, लेकिन इन तीनों को चलता किया, साथ में कुलदीप के साथ मिलकर लियाम को रन आउट किया और कह सकते हैं आज उन्होंने चार ओवर गेंदबाजी की, तेईस रन खर्च किए, तीन विकेट चटकाए, एक रन आउट रहा। ये तो थे प्लेयर ऑफ द मैच की कहानी। चलिए पांच चौथे हीरो की बात करते हैं, नाम है जसप्रीत बुमराह। बुमराह इसलिए आगे हैं, दो विकेट भले चटकाए हैं, लेकिन चटकाया किसका है? फिल सॉल्ट का। शुरुआत में बटलर आउट हुए, फिल सॉल्ट को चलता करके इंग्लैंड को बिल्कुल बैकफुट में डाल दिया। बुमराह ने आर्चर को भी आउट किया, यानी दो विकेट बुमराह के नाम है। बुमराह ने कह सकते हैं दो दशमलव तीन ओवर गेंदबाजी की है और कह सकते हैं कुल मिलाकर अभी तक बुमराह ने मात्र बारह रन खर्च किए और दो विकेट अपने नाम किए हैं। ये तो है बुमराह की कहानी।
आखिरी और पांचवा हीरो नाम है कुलदीप यादव। कुलदीप ने कमाल की गेंदबाजी की, चार बार गेंदबाजी की, 19 रन खर्च किए, तीन विकेट चटकाए और तीन विकेट के साथ एक रनआउट में Axar पटेल के साथ मिलकर लियाम को चलता किया। किन किन के बल्लेबाजों को आउट किया ये बहुत जरूरी है, क्योंकि हैरी ब्रूक अच्छी शुरुआत कर चुके थे। कुलदीप ने आए, हैरी ब्रूक को चलता किया और हैरी ब्रूक के आउट होने के बाद दो विकेट और अपने नाम कर लिया। कह सकते हैं कुलदीप भी पूरी तरह से हीरो रहे और आउट किए से किया सैम करन और क्रिस जॉर्डन को। तो कह सकते हैं भारत के पांच हीरो है तो पूरी टीम ग्यारह खिलाड़ी बब्बर शेर हैं, लेकिन आज के मैच के पांच खिलाड़ी हीरो हैं। तो फिलहाल आपको क्या लगता है टीम इंडिया फाइनल जीतेगा नहीं? कमेंट बॉक्स में जरूर बताना और पेज को फॉलो करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। धन्यवाद।